राज्य सरकारे और केंद्र सरकार दोनों के स्तर पर ये कोशिश हमेशा ही नजर आती है कि जरूरत मन लोगों तक मदद पहुचाई जाए इसके लिए कई तरह की योजनाय चलाई जाती है जिन में आर्थिक लाब देने से लेकर अन्य तरह की सुविधाय मौजूद होती है ऐसी ही कई तरह की योजनाय देश के अन दाताओ यानि किसानों के लिए भी चल रही है इन योजनाओं के तहट जरूरत मन और पात्र किसानों को आर्थिक मदद देने जैसी कई अन्य सुविधाय दी जाती है जैसे पीम किसान सम्मान निधी योजना के तहट किसानों को सलाना 6,000 रुपे दिये जाते हैं और इस पैसे को 22,000 रुपे की 3 किस्तों में पात्र किसानों के बैंक खाते में भेजा जाता है लेकिन देखने में आया है कि अपात्र किसान भी गलत तरीके से इस योजना का लाब उठा रहे हैं जिसके कारण उन पर कार्यवाही शुरू हो गई है दरसर जो लोग अपात्र है और फिर भी पीम किसान योजना का लाब ले रहे हैं ऐसे लोगों के लिए सरकार ने पंचायत स्तर पर सोशल आउडिट शुरू कराया है जो लोग अपात्र है उनको सरकार की तरफ से पैसे वापस लटाने के लिए कहा जा रहा है ऐसे किसानों की लिस्ट लंबी है जिन्होंने गलत तरीके से योजना का लाब लिया है अगर आपने भी ऐसा किया है और आप चाहते हैं कि आप सरकार की तरफ से होने वाली कारेवाही से बच जाए तो इसके लिए आपको जल्द से जल्द पैसे रिफंट करने होंगे हो सकती है फिलहाल के लिए बस इतना ही आगे की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें न्यूस साई धन्यवाद